हेलो प्रेंड वेल्कम टू आर्णाफोटी केचन आज मैं आपको सुखी अर्भी बनाना बताऊंगी यह बहुत ही सिंपल और बहुत ही जटपट बनने वाली सब्जी है मैंने यहां पे अर्भी को उबाल लिया है और उन्हें चील लिया है आदा किलो अर्भी लिया है नमक स्वादनसार हींग अजवाइन एक छोते चम्मच हल्दी एक चम्मच मिर्च अपने तेस्ट के अकॉर्डिंग और यह है अमचूर और अर्भी बनाने के लिए मैंने लिया है सर्षो का तेल दो बड़े चम्मच तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं अर्भी को ऐसे हाप से हतेलियों से दबा के इसे ऐसे इस तरह से कर देंगे सारी अर्भी यह देखिये सारी अर्भी को ऐसे ही दबा दबा करके रख लेंगे ये देखिए मैंने अर्बी को सारी अर्बी ऐसी दबा करके ऐसी रखनी है अब हम इसे बनाने के त्यारी करते हैं ये सब्जी बहुत ही जल्दी बनती है इसमें कोई मसाले नहीं है कोई प्याज लेसन कुछ भी नहीं डालती हूँ मैं बहुत ही सिंपल है और जो नहीं खाते होंगे तो वो भी अर्बी खाना स्टार्ट कर देंगे ये तनी टेस्टी लगते है आईए चलिए अर्बी बनाते हैं मैं इस पैन में सरसो का तेल डालूँगी दो बड़े चमश ऑल डाल लिया है मैंने अब इसी थोड़ा सा गरम हो जाने देंगे पैल गरम हो गया है अब मैं इसमें डालूँगी हिंग अजवाइन थोड़ी सी अजवाइन अभी पहले डालेंगे तोड़ी बात में डालेंगे और डालेंगे इसमें हल्दी एक आदा चमश और हम इसमें अब ये अर्भी डाल देंगे गैस को मीडियम रखना है ऐसे दीर दीर करके इसमें हल्दी डाल देंगे और इसको ऐसे हल्की हल्की सी आजपे होने देना है और ज्यादा इसे चमश से चलाना नहीं है जिससे ये अज़ादा इसमें है तूट जाएंगी अगर चमश से चलाएंगे तो थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए नीचे से फिर हम इसे पलट देंगे अब पकड़ की सायता से या कपड़े की सायता से इसको पैन को थोड़ा सा फिला करके इन्हें और भी सिफ्ट कर सकते हैं थोड़ा सो इस तरह से अब इसे हम थोड़ी देर के लिए धक करके ऐसे ही शोर देंगे एक दो मिनित तक धक करके इसको ऐसी होने देंगे फिर हम इसे निकालके उपर से हम दालेंगे थोड़ा सा नमक पूड़ी थी हल्दी उपर से हो लाल मेश पाउडर आप चाहिए दहिया पाउडर डालेंगे नहीं डाल रही हूँ आप डालेंगे थोड़ा सा अमचूर अब हम इसे थोड़ी दियर और डग देते हैं नीचे से थोड़ी सी करिस्पी हो जाएंगे तब हम इसे पलट देंगे यह हो गई है नीचे से थोड़ी अब हम इने पलट देते हैं हलके हलके हाथ से पलट से दीरे दीरे पड़ते हैं कि यह कम मसाले में और यह बहुत ही अच्छी बनती है मेरी तो फेवरेट है आप भी से ट्राय ज़रूर करें दीरे देखिये मैंने सारी पलट दी है अब मैं इसे एक बार और पकड़की कपड़े से शेक कर दूँगी थोड़ा सा और इससे थोड़ा सा और ऊपर से हम इसमें नमक डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके ही नमक मिलाएं कि सब में नमक अच्छे से पहुंच जाएगा अगर आपको चटपटी बनानी है तो और मिज डाल लें इसमें और थोड़ा सामचूर पावड़ा रहाँ अब मैं इसे फिर से ढब देती हूँ थोड़ी नीचे से भी क्रिष्पी हो जाएंगी अब इसे थोड़ी देर के लिए ऐसी छोड़ देते हैं अब भी बन गई है अब इनको प्लेट में निकाल लेते हैं यह बहुत जल्दी बनती है और बहुत ही टेस्टी होती है यह देखिए क्रिस्पी और टेस्टी है भी रेडी है मैं इसके उपर से थोड़ा सा जनिया डाल देती हूँ अजर आपको मेरी नेसपी पसंदा है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजिए कर दो कर दो क्या एंद कर दो कर दो कर दो झाल झाल